एक जुलाई बड़ा शुक्रवार, गुप्त नवरात्रि बना शुभ संयोग। घर के दरवाजे पर रख दें यह एक चीज, गरीबी भूल जाएगी घर का रास्ता, सारे काम बनते चले जाएंगे। ओम गण श्री महागणेशाय नमः। radhe radhe दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, 30 जून को आषाढ़ गुप्त नवरात्रि प्रारंभ हो गए हैं। गुप्त नवरात्रि माँ दुर्गा के गुप्त रूप से आराधना करने का समय होते हैं। इन दिनों माँ का पूजन करने से कई गुना अधिक पुण्य फल मिलता है। गुप्त नवरात्रि में माता रानी का पूजन करने से घर में सुख समृद्धि और शांति आती है। आज की इस वीडियो में हम आपको गुप्त नवरात्रि के शुक्रवार को करने वाला एक बहुत आसान उपाय बताने जा रहे हैं। गुप्त नवरात्र में साधना जितनी गोपनीय रखी जाए, सफलता उतनी ही ज्यादा मिलती है। विपत्तियों से बचाव के लिए गुप्त नवरात्र में माँ दुर्गा की उपासना की जाती है। इस साधना से देवी माँ प्रसन्न होती हैं और वरदान प्रदान करती हैं। गुप्त नवरात्र में साधक साधना कर दुर्लभ शक्तियों को प्राप्त करने का प्रयास करते हैं। गुप्त नवरात्र में 10 महाविद्याओं की साधना की जाती है। माँ के 10 महाविद्या स्वरूप इस प्रकार हैं: माँ काली, माँ तारा देवी, माँ त्रिपुर सुंदरी, माँ भुवनेश्वरी, माता छिंदमस्ता, माँ त्रिपुर भैरवी, माँ धूम्रावती, माता बगलामुखी, माँ मातंगी और माँ कमला देवी की पूजा की जाती है। साधक कड़े नियम के साथ व्रत और साधना करते हैं। दोस्तों, गुप्त नवरात्र का हर दिन ही खास महत्व रखता है। इसमें भी गुप्त नवरात्र के शुक्रवार का विशेष महत्व है। माना जाता है कि शुक्रवार और गुप्त नवरात्र के इस शुभ संयोग पर माँ लक्ष्मी का पूजन करने से माता लक्ष्मी अपने भक्तों को आशीर्वाद देती हैं और धन संबंधी सभी समस्याएं दूर हो जाती हैं। इस दिन देवी माँ को प्रसन्न करने के लिए उपाय और पूजा करने से आपकी हर तरह की मुश्किल आसान हो सकती है। शुक्रवार को विशेष रूप से देवी माँ के मंत्रों का जाप करें। यदि आप चाहते हैं तो दुर्गा सप्तशती का पाठ भी कर सकते हैं। देवी माँ के पूजन में साफ सफाई और पवित्रता का बहुत ध्यान रखना चाहिए। साथ ही मंत्र जप में उच्चारण भी एकदम सही होना चाहिए। यदि आप मंत्रों का उच्चारण ठीक से नहीं कर पा रहे हैं तो किसी ब्राह्मण से मंत्र का जाप करवा सकते हैं या फिर आप हिंदी में दुर्गा सप्तशती का पाठ कर सकते हैं। शुक्रवार का दिन माता लक्ष्मी जी को समर्पित होता है। शुक्रवार को देवी माँ का पूजन करते समय हार, फूल, प्रसाद, कुमकुम, चंदन, चावल आदि पूजन सामग्री के साथ ही शहद और इत्र अनिवार्य रूप से चढ़ाना चाहिए।
शहद और इत्र चढ़ाने से देवी माँ की कृपा सदैव बनी रहती है और भक्त का व्यक्तित्व आकर्षक बनता है। इस दिन माता रानी को प्रसन्न करने के लिए एक पान के पत्ते पर गुलाब का फूल रखकर देवी माँ को अर्पित करना चाहिए। इस उपाय से महालक्ष्मी की कृपा प्राप्त होती है। ध्यान रखें, दुर्गा पूजा लाल आसन पर बैठकर ही करनी चाहिए। देवी माँ का अभिषेक इत्र मिले हुए जल से करें। इस उपाय से देवी माँ प्रसन्न होती हैं और भक्तों की मनोकामना पूरी करती हैं। दोस्तों, आपको धन संबंधी कोई भी समस्या है, आर्थिक संकट से जूझ रहे हैं, आपके घर में धन का अभाव बना रहता है या फिर धन आता तो है लेकिन टिकता नहीं है, धन प्राप्ति के कोई मार्ग नजर नहीं आ रहे हैं, आप धन संबंधी समस्या से जूझ रहे हैं, तो आप गुप्त नवरात्र और शुक्रवार की रात को करें ये आसान सा उपाय। अपने घर के दरवाजे पर रख दें यह एक चीज, गरीबी भूल जाएगी घर का रास्ता, धन की देवी माँ लक्ष्मी करेंगी धन वर्षा। दोस्तों, शास्त्रों में बताया गया ये बहुत ही कारगर उपाय है। इस उपाय को करने से धन का घर में आगमन होता है, धन की देवी माँ लक्ष्मी का घर में स्थायी वास होता है और धन संबंधी समस्याएं दूर हो जाती हैं। दोस्तों, इस उपाय को सही प्रकार से करने के लिए आप हमारी इस वीडियो को एंड तक अवश्य ही देखें और आपने अभी तक अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को हिट अवश्य ही करें, जिससे हमारी सभी नई वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको फ्री में सबसे पहले मिल पाए। तो आइए दोस्तों, जानते हैं अब इस उपाय के बारे में। दोस्तों, यह उपाय आपको गुप्त नवरात्रि की रात्रि के समय करना है, क्योंकि गुप्त नवरात्रि में रात्रि के समय किए गए पूजन और उपाय का बहुत ही जल्दी शुभ फल प्राप्त होता है। गुप्त नवरात्रि की रात्रि में किए गए उपाय बहुत ही जल्दी सिद्ध हो जाते हैं। उपाय करने के लिए आप स्नान करें। स्नान नहीं कर सकते तो मुंह हाथ पैर अच्छी तरह से धो लें और लाल रंग के वस्त्र धारण करें। लाल रंग के वस्त्र ना हो तो आप गुलाबी रंग के वस्त्र पहन लें या फिर आप लाल रंग का कोई वस्त्र या रुमाल अपने पास रख लें। लेकिन ध्यान रखें दोस्तों, गहरे रंग के जैसे कि नीले या फिर काले रंग के वस्त्र पहनकर आप इस उपाय को ना करें।
अब आप अपने मंदिर के सामने आसन बिछाकर बैठ जाएं। आप अपने मंदिर में जो दीपक जलाते हैं उस दीपक में आप घी भरें और एक रुई के बाती लगाएं और इस दीपक को आप माता रानी के सामने मंदिर में रखकर जला दें। दीपक के साथ ही एक सुगंधित धूप बत्ती अवश्य ही जलाएं। इस दीपक के अलावा दोस्तों आप एक और दीपक लें। इसके लिए आप मिट्टी का या आटे का दिया ले सकते हैं। मिट्टी का दिया ना हो तो आटे का दिया बनाने के लिए शुद्ध जल से आप साफ आटा मल लें, आटे में नमक ना डालें और इस आटे से एक दिया तैयार कर लें। अब दिए में आप शुद्ध घी भरें और एक रुई की बाती लगाएं। अगर शुद्ध घी ना हो तो आप मीठा तेल यानी कि तिल का तेल भर सकते हैं। अगर वह भी ना हो तो आप सरसों का तेल भी दिए में भर सकते हैं। अब आप इस दिए को भी मंदिर में रख लें। इसके बाद आप माँ लक्ष्मी जी को कुमकुम से तिलक करें और जो बिना जलाया हुआ दिया है आप उस पर भी कुमकुम से तिलक करें। फिर आप माँ लक्ष्मी जी को पुष्प अर्पित करें। इसके बाद फल मिष्ठान का भोग लगाएं। हो सके तो आज के दिन माँ लक्ष्मी जी को दूध चावल की बनी हुई खीर या फिर दूध मखाने की बनी हुई खीर का भोग लगाएं या फिर आप दही में शक्कर डालकर माँ लक्ष्मी जी को भोग लगाएं। माँ लक्ष्मी जी को दूध से बने हुए पदार्थ बहुत ही पसंद हैं। अगर यह चीजें ना हो तो आप माता रानी को चीनी का भोग लगाएं। भोग लगाने के पश्चात अब आप सबसे पहले भगवान श्री गणेश को प्रणाम करें, फिर माँ लक्ष्मी भगवान विष्णु जी को प्रणाम करें। इसके बाद माँ लक्ष्मी जी के इस मंत्र का 108 बार जाप करें। दोस्तों अगर आपके यहाँ कमल गट्टे की माला है तो इस मंत्र का आप कमल गट्टे की माला पर जाप करें। मंत्र इस प्रकार है। ओम श्रीम ह्रीम श्रीम कमले कमलाल्य प्रसीद प्रसीद। ओम श्रीम ह्रीम श्रीम महालक्ष्मी नमः। ओम श्रीम ह्रीम श्रीम कमले कमलाल्य प्रसीद प्रसीद। ओम श्रीम ह्रीम श्रीम महालक्ष्मी नमः। इस मंत्र का जाप करने के पश्चात अब आप माँ लक्ष्मी जी को प्रणाम करें और उनसे अपनी धन संबंधी सभी समस्याएं कहें। धन संबंधी सभी समस्याओं को दूर करने की माँ लक्ष्मी जी से प्रार्थना करें। अब मंदिर में जो बिना जलाया हुआ दिया रखा है, इस दिए को ले जाकर आप अपने घर के मुख्य द्वार के बाहर जाएं। दोस्तों अगर आपने शुद्ध घी का दिया बनाया है तो आप इस दिए को अपने घर के मुख्य द्वार के बाहर अपने राइट हैंड यानी कि दाहिने हाथ की तरफ जमीन पर रखें। अगर आपने मीठे तेल या सरसों के तेल का दिया बनाया है तो इस दिए को आप अपने घर के मुख्य द्वार के बाहर अपने लेफ्ट हैंड यानी कि बाएं हाथ की तरफ रखें। दोस्तों दिया रखने से पहले दिए रखने के स्थान पर आप थोड़ा सा पानी डालकर वहां पर सफाई कर दें।
इसके बाद थोड़े से साबुत चावल रखकर आप उसके ऊपर ही इस दिए को रखें, या फिर आप एक और मिट्टी का दिया नीचे रखकर उसके ऊपर आप इस दिए को रख सकते हैं। दिया रखने के पश्चात अगर पुष्प हो तो आप थोड़े से पुष्प दिए के चारों तरफ अवश्य ही डाल दें। इसके बाद आप दिए पर थोड़े से साबुत चावल छिड़कें। अब माँ लक्ष्मी का ध्यान करते हुए आप इस दिए को जला दें। दोस्तों, आपको दिए की बाती या तो बिल्कुल सीधी रखनी है या फिर उत्तर दिशा की तरफ इस बाती का मुख कर दें। ध्यान रखें, इस दिए की बाती का मुख या तो उत्तर दिशा की तरफ हो या फिर बिल्कुल सीधा होना चाहिए। दिया जलाने के पश्चात अब आप माँ लक्ष्मी को प्रणाम करें और माँ लक्ष्मी से अपने घर आने की प्रार्थना करें। अपने घर में सदैव स्थिर वास करने की प्रार्थना करें। माँ लक्ष्मी को अपने घर आमंत्रित करें। इस तरह प्रार्थना करने के पश्चात अब आप अपने घर के मंदिर के सामने आकर फिर से माँ लक्ष्मी को हाथ जोड़कर प्रणाम करें और माँ लक्ष्मी को अपने घर आने के लिए आमंत्रित करें। इस तरह प्रार्थना करने के पश्चात अब आप अपने भी मस्तक पर कुमकुम से तिलक करें और आपने माता रानी को जो भोग लगाया है उसे प्रसाद के रूप में अपने परिवार सहित ग्रहण करें। ऐसा करने से आपको माँ लक्ष्मी की कृपा प्राप्त होगी। दोस्तों, हमारे शास्त्रों में बताया गया है कि आज के दिन माँ लक्ष्मी जी को अपने घर आमंत्रित करने के लिए घर के मुख्य द्वार पर दिया अवश्य ही जलाना चाहिए। ऐसा करने से माँ लक्ष्मी का घर में सदैव स्थिर वास होता है और धन संबंधी सभी समस्याएं दूर हो जाती हैं। धन का लाभ होता है, धन प्राप्ति के नए मार्ग खुलते हैं और अगर कर्जा होता है तो वह भी जल्द ही उतर जाता। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ लाइक करें, हमारी इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जिससे वह भी इसका लाभ उठा सकें। हमारी और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching. Radhe Radhe.